मित्रों, आज का दिन वापस से बहुत दुखी होने का दिन है शेयर बाज़ार वालों के लिए, क्योंकि शेयर बाज़ार वापस से भारी मात्रा में गिर चुका है। और आज का दिन बहुत ही सुखी होने का दिन है UPSC एस्पायरेंट के लिए, क्योंकि नाइनटीन अप्रैल सोमवार के इंडियन एक्सप्रेस में एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें बहुत कम ही है। खैर, आप जानते हैं कि मैं ये Current Affairs की Excel फाइल अपनी website Mrunal dot O R G slash current में अपलोड करता हूँ। कुछ लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि उसमें तो पुराने महीने का डेटा दिख नहीं रहा है, तो असल में वो उसी Excel फाइल में अलग-अलग स्प्रेडशीट में है। आप फाइल के अंदर नीचे वाले बॉटम बार में देखेंगे तो अप्रैल महीने की स्प्रेडशीट अलग है, मार्च, फरवरी, जनवरी, उस तरह से, तो आप वहाँ पर देख सकते हैं। और सब्जेक्ट वाइज उसे फिल्टर करने के लिए जो टॉप हेडर रहता है वहाँ पर सब्जेक्ट, तो बाजू में जो डाउन एरो है उसे क्लिक करें, एक सब मेनू खुलता है। वहाँ से मान लीजिए आपको सिर्फ Ethics के बारे में पढ़ना है या सिर्फ एनवायरनमेंट के बारे में। और ये सब जो हम Current Affairs पढ़ रहे हैं उसमें से हर सोमवार रात आठ बजे Mrunal's Monday twenty M C Q live quiz होती है Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। वैसे तो किसी भी दिन दे सकते हैं, लेकिन सोमवार रात आठ बजे देंगे तो फिर आपका रैंक आए, आपको इनाम मिल सकते हैं, पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह। उसके अलावा कल यानी मंगलवार रात नौ बजे Economy के नए नए Current Affairs प्रीलिम और mains के लिए उसे हम पढ़ेंगे Mrunal's win twenty one series, वो भी लेक्चर फ्री है और उसके हैंड आउट कल शाम आप पाएंगे Mrunal dot O R G slash download पे। जो हम पढ़ने वाले हैं वो budget fifteen finance commission report number two वगैरह, इन सब के रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal डॉट ओ आर जी। खैर मेन मुद्दे पे आते हैं। ये सोमवार के न्यूज़पेपर में एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ क्या है। पेज वन वही सब कोरोना की खबरें। फिर Electoral bonds वो क्या है वो पुराने वीडियो में हम देख चुके हैं, Excel फाइल में भी है। उसमें Jharkhand Mukti morcha को Hindalco company ने एक करोड़ का डोनेशन दिया था और वो सब डिस्क्लोज हुआ है वगैरह। कंट्रोवर्सी not important, कुछ काम का निकलेगा तब देखेंगे। उसी तरह कुछ दिनों पहले याद करो, सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा था कि गोवा में Uniform Civil Code है, उसका अध्ययन करना चाहिए रिसर्चर ने, और वो भारत में कैसे लगाएं वगैरह। तो आज बड़ी सी एक्सप्लेन सीरीज़ में कि नहीं, गोवा में जो Uniform Civil Code है वो एकदम uniform नहीं है, उसी के अंदर भी हिंदुओं के मैरिज और डाइवोर्स के कुछ नियम अलग होते हैं, मुसलमानों के कुछ अलग होते हैं वगैरह। भाई वो सब टेक्निकल डिटेल्स पढ़ने बैठे, वो अगर law as an optional subject है या एलएलबी किया है और कुछ इंटरव्यू की तैयारी चल रही है UPSC के लिए तो आप देखिए, वरना इतना सब दिमाग खर्च करने का फ़ायदा नहीं। आगे बढ़ते हैं, पेज टू, अनुसंधान कुछ काम नहीं। पेज थ्री, कोरोना की खबरें। पेज फोर, फेसबुक पे एक नया स्कैम चल रहा है कि ये जो आईफोन इलेवन करीब सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का है, तो ऐसे मैसेज भेजे जा रहे हैं कि ये सिर्फ चौबीस हज़ार रुपये में मैं देता हूँ क्योंकि कोरोना के चलते मुझे पैसों की बहुत किल्लत है वगैरह। तो स्वाभाविक है बहुत सारे लोग लालच में आ जाएंगे कि अच्छा सिक्सटी थाउजेंड का मोबाइल सिर्फ बीस तीस हज़ार रुपये में मिल रहा है, लेकिन फिर वो पैसा ट्रांसफ़र करते हैं और सामने वाला फेसबुक का अकाउंट डिलीट करके भाग जाता है। तो ये सब एग्ज़ाम के लिए तो खैर जीनेरिक मुद्दे की साइबर क्राइम वगैरह बढ़ते हैं, लेकिन आप असल ज़िंदगी में याद रखें ऐसी फालतू की लुभावनी खबरों में फंसे नहीं। और फेसबुक से तो वैसे भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट ने दूर ही रहना चाहिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। ये गुजरात एडिशन में वडोदरा से कुछ समाचार जिससे हम लोग ये Ethics case study बनाते हैं। रिलीजियस एक्रीमनी मतलब धार्मिक कटुता या कड़वाहट या दुश्मनी। पता चला वडोदरा में जो हिंदुओं के लिए स्मशान गृह है, कोरोना के चलते ढेर सारे लोग मर रहे हैं, बहुत सारे dead bodies are piling up. तो स्वाभाविक है उन सब का अग्निदाह करने के लिए जो काउडंग और वुड लकड़ियाँ की ज़रूरत होती है तो शॉर्टेज होगी, तो वो सब सप्लाई करने के लिए एक मुस्लिम नौजवान या कॉन्ट्रैक्टर वो सब कर रहा था। पता चला वो सब लकड़ियाँ लाकर चिता पे भी वही रख रहा था। तो कुछ लोकल राजनेता नाराज़ हो गए कि नहीं ये मुस्लिम व्यक्ति क्यों हिंदू स्मशान गृह में है और उसने ये चिता को कैसे मतलब टच कर लिया वगैरह। और उन्होंने ये वडोदरा म्यूनिसिपल कमिश्नर यानी कि IAS ऑफिसर उसे कंप्लेन किया कि ये सब नहीं होना चाहिए। So the question is what is the way forward, what how will you address this. पहली बात, जहाँ तक धार्मिक भावनाएं हैं तो हिंदू व्यक्ति का जो अग्निदाह हो रहा है वहाँ पर जो भी मंत्रोच्चार और विधि करनी है तो वो हिंदू पंडित द्वारा सब क्रिया हो, हाँ वो ज़रूरी है ताकि उनका धार्मिक सौहार्द और भावना बनी रहे। लेकिन जहाँ तक बाकी सब लॉजिस्टिकल मदद, मतलब ये कुछ सामान लाना है, लकड़ियाँ इकट्ठी करनी है, अब आप समझिए कोरोना में इतने प्रॉब्लम्स हैं, सप्लाई चेन डिसरप्शंस, कई लोग बीमार हैं, तो ऐसी सिचुएशन में मतलब ये सब जिद पे अड़ जाना कि नहीं वो लकड़ियाँ क्यों ऐसा लेकर आ पाएँ, और अगर वॉलेंटरी रूप से स्वेच्छा से कोई ऐसी सेवा करने आ रहा है तो फिर उसे मतलब मदद करने देनी चाहिए। धार्मिक भावना को यहाँ पर और पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को यहाँ पर लाने की कोशिश करना जब पूरी दुनिया में सब लोग परेशान हैं, वो ठीक नहीं है, इसको अभी अवॉइड कर सकते हैं। हाँ, तो as I S officer what will you do, आप वो सब उनके जो भी धार्मिक गुरु हैं नेताओं से बात करेंगे और सौहार्दपूर्ण तरीके से ये सब सेटल हो जाए ऐसी कोशिश करेंगे। तो इसे टैक्टफुली एड्रेस करना चाहिए। अब नहीं मैं तो पुलिस बंदोबस्त ज़्यादा कर दूंगा और ये वो, जब तक विवाद उस हद तक न पहुंचे तो खुद से पुलिस खड़ी करके मामले को जितना गंभीर है उससे ज़्यादा गंभीर बनाने की आप कोशिश करें तो you will over complicate the things. तो मतलब टैक्टफुली काम करना चाहिए। मित्रों, कोरोना का ही नाम लिया तो आप जानते हैं कि सेकंड वेव चल रही है और अलग-अलग जगह पर कर्फ्यू, लॉकडाउन का माहौल है, लेकिन केंद्र सरकार, राज्य सरकार, home minister, finance minister, chief ministers जानबूझकर ये लॉकडाउन शब्द का प्रयोग नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि जैसे ही कहा जाए लॉकडाउन तो सब माइग्रेंट वर्कर्स को पिछले साल की याद आ जाए कि कैसे मतलब सब बंद हो गया था और हमें परेशान होकर वापस गांव जाना पड़ेगा।
और अचानक से बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन पर भीड़ जमा हो जाए तो वो नए प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगी। और उसी तरह लॉकडाउन लॉकडाउन शब्द प्रयोग किया जाए तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर जो भारत के शेयर बाजार में निवेश किया हो वो भी यार ये तो सब बंद हो जाएगा और यहाँ तो कौन सी गाड़ी बिकने वाली है, बेच दो टाटा मोटर्स, भाग जाओ यहाँ से। तो शेयर बाजार में अननेसेसरीली नई वॉलेटिलिटी खड़ी हो जिससे और लोग परेशान हो। इसलिए हो तो रहा है लॉकडाउन लेकिन शब्द प्रयोग नहीं हो रहा है लॉकडाउन। तो ये क्या है? पब्लिक कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी। भय का ऐसा माहौल न फैलाया जाए ताकि अपनी अर्थतंत्र को, माइग्रेंट वर्कर्स को परेशानी हो। Ethics case study में एक और चीज़, वो एटीट्यूड्स टूवर्ड्स ट्रांसजेंडर्ड पर्सन्स। तो ये ट्रांसजेंडर पर्सन क्या ओलंपिक में हिस्सा ले सकते हैं कि नहीं? जवाब है ले सकते हैं। और वहाँ पर भी अगर वो वीमेन स्पोर्ट में हिस्सा लेना चाहते हैं तो कुछ, तो ये इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने कुछ नियम बनाए कि महिलाओं में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन यानी अंतस्त्राव का स्तर इतना होता है, मान लीजिए X percentage per this microlitre of blood या जो भी, तो पिछले छः महीने या बारह महीने तक आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल उतना या उतने से कम हो तो ही आप कम्पीट कर सकते हैं। ऐसा ही सब वर्ल्ड एथलेटिक्स बॉडी ने भी नियम बनाए हैं। तो मतलब हाँ, वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं subject to some terms and conditions. लेकिन अमेरिका के अलग-अलग राज्य की विधानसभा में उनके रिपब्लिकन एमएलए, आप जानते हैं अमेरिका में दो प्रमुख पार्टी, एक रिपब्लिकन और दूसरी डेमोक्रेट। ये रिपब्लिकन जरा ज़्यादा कंजर्वेटिव यानी परंपरावादी हैं, उदारमतवादी नहीं है। तो वो ऐसे सब बिल यानी विधेयक लेके आ रहे हैं कि कोई भी ट्रांसजेंडर पर्सन कोई भी स्कूल कॉलेज के एथलेटिक टूर्नामेंट में हिस्सा न ले पाए, क्योंकि उनमें टेस्टोस्टेरोन लेवल ज़्यादा होता है और फिर वो तो महिलाओं की स्पर्धा में वही जीत जाएंगे वगैरह। हाँ, तो ये किधर काम का है? जब हम कोई ऐसी केस स्टडी या ऐसा कोई निबंध जहाँ पर हमने बात करनी हो इंक्लूसिविटी की, स्पोर्ट्स की, एलजीबीटी कम्युनिटी की, तो वैसे तो बहुत सारे और भी मुद्दे हैं, लेकिन ये वाली चीज़ भी याद रखनी है कि whether they can participate in army, whether they can participate in sports, उस पर क्या कुछ लोगों का रवैया होता है। आगे बढ़ते हैं पेज फाइव, काम का नहीं। पेज सिक्स, कॉलम में भी कुछ काम का नहीं। लेफ्ट साइड पर दो दो पैराग्राफ के छोटे कॉलम में वही सब कोरोना और मिनिमम सपोर्ट प्राइस और फिर सेकंड वेव क्यों हो रहा है, फिर अमेरिका ने अपने सब कंपनियों पर कुछ 28% टैक्स लगाएंगे और ये base erosion profit shifting agreement वो कैसे भारत के हक में नहीं है, ये सब इतनी टेक्निकल चीज़ें काम की नहीं, बेसिक आइडिया होना चाहिए जो हम पहले भी ले चुके हैं। Page seven columns, Harish Damodaran की farmer and minimum support price के बारे में कॉलम। कुल मिला के बात यह है कि भारत में कितने किसान हैं उसके डेटा में सरकार के खुद के अलग-अलग विभागों में there is discrepancy, विसंगतियां हैं। एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री बोलती है 150 मिलियन है, नाबार्ड का सर्वे बोलता है 100 मिलियन है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि मतलब पीएम किसान योजना जिसमें आप जानते हैं किसानों को हर साल 6000 रुपये दिए जाएंगे, तो उसकी बेनिफिशियरी लिस्ट निकालो, उसमें करीब 111 मिलियन है।
तो मतलब असल में किसान है कितने? जब तक ऐसी कोई uniform डेफिनेशन नहीं होगी तब तक उनके लिए कुछ सही से पॉलिसी बनना या टारगेटेड इंटरवेंशन कि अच्छा ये वाले किसान इतने लोग किसान हैं, उसमें से इतना फुल टाइम करते हैं, बाकी के इतने लोग हैं जो अपनी कुछ दुकान भी चलाते हैं या शहरों में काम करते हैं और सिर्फ सीजनल काम के लिए आते हैं, या फिर यहाँ पर सिर्फ महिला काम करी और उसका पति माइग्रेंट वर्कर के रूप में कहीं और चला गया। जब तक वो आपके पास पूरा एक्यूरेट डेटा नहीं होगा तो सही से नीतियाँ बनाई नहीं जा सकती, उनकी मदद हो नहीं सकती। So need of the hour is to develop such uniform official definition and track the beneficiaries accordingly. दूसरी बात है मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य। उसमें क्या होता है, सरकार किसानों को एक प्रकार से कुछ आश्वासन, विश्वास और गारंटी देती है कि अगर मान लीजिए बाज़ार में आपको दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल में कोई व्यापारी आपसे अनाज नहीं खरीद रहा है तो हम उस प्राइस पे खरीदेंगे वगैरह। उसकी अपनी बहुत सारी खामियां हैं जो पहले हम लोग विन ट्वेंटी सीरीज़ में पढ़ चुके हैं। इसमें नई बात जानने को क्या मिली? Economics के पितामह कौन है? Adam Smith. Adam Smith ने एक बार स्टडी करके पाया वैल्यू पैराडॉक्स, मूल्य की विसंगतियां या उसकी द्विधा। उन्होंने ये पाया कि हीरे बहुत महंगे होते हैं, लेकिन वो हमको नहीं भी मिले तो हम मर नहीं जाएंगे, it is not essential for life. उसके सामने पानी बहुत सस्ता होता है, हालांकि पानी नहीं मिलेगा तो हम मर जाएंगे, डेफिनेट है। तो ऐसा क्यों, ये विसंगति क्यों? डायमंड जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी नहीं फिर भी महंगा, और पानी जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी फिर भी सस्ता, ऐसा क्यों? तो इसका जवाब क्या है भाई, कोई चीज़ की सप्लाई अगर बहुत बड़ी मात्रा में होगी तो वो सस्ते में मिलती रहती है, और दूसरा ऐसी विपुल मात्रा में जो चीज़ उपलब्ध है तो वो आप हासिल कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा कि हाँ मैं एक चैम्पियन हूँ, नंबर वन हूँ, मेरे पास देखो कितना सारा पानी है। तो एक एक बॉटल आपके पास और ऐड होती जाए मिनरल वाटर की, उसमें से आपको जितना ये मार्जिनल यूटिलिटी, सीमांत उपयोगिता या सेटिस्फैक्शन, संतोष मिलेगा कि मेरे पास देखो पहले दस बॉटल थी, अब एक और आई ग्यारह बॉटल है। कंपेयर टू that अगर आपके पास दस डायमंड है और आपके पास एक और एक्स्ट्रा डायमंड आया तो उस वक्त सोचो कितना और हौसला बुलंद हो जाएगा, because diamonds are in very short supply. तो मतलब दस के ऊपर एक ग्यारहवां आ जाए तो वो बहुत बड़ी बात है। खैर ये एडम स्मिथ के वैल्यू पैराडॉक्स के और भी डायमेंशन है, लेकिन वो सब एम ए Economics हम करने नहीं बैठेंगे इधर। तो कुल मिलाकर बात यह है कि नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक किलो गेहूं बेचने पर आपको जितना पैसा मिलता उतने पैसे से किसान एक लीटर डीजल खरीद सकता था। अभी उसने चार किलो अनाज बेचेगा तब जाके एक लीटर डीजल शायद खरीद पाए। उसी तरह नाइनटीन सेवेंटीज़ में अगर किसान दो सौ किलो गेहूं बेचता तो उतने पैसों से वो दस ग्राम सोना खरीद सकता था। आज अगर किसान को उतना सोना खरीदना है तो उसने दो हज़ार किलो गेहूं बेचने होंगे। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि ग्रीन रेवोल्यूशन यानी हरित क्रांति के बाद गेहूं की पैदावार बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, लेकिन उसके सामने गोल्ड या डीजल तो उसकी तो पैदावार या सप्लाई या आपूर्ति उतनी ज़्यादा बढ़ी नहीं है। और साथ ही साथ ये सब गेहूं चावल वगैरह में मिडल मैन, एपीएमसी मार्केट की इनएफिशिएंसी वगैरह, जो पिछले साल भी हमने विन ट्वेंटी सीरीज़ में पढ़ा था। So now what is the way forward?
ये जो हमने जाना, जो चीज़ ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध हो जाए तो फिर ग्राहकों के लिए उसकी मार्जिनल यूटिलिटी कम हो जाती है। तो किसान ने गेहूँ उगाने चाहिए, लेकिन साथ साथ कुछ और भी उगाना चाहिए, जैसे fruits, vegetable, milk, honey, silk, eggs, duck meat. और एग्स में भी जो मुर्गी के अंडे हैं वो तो मतलब वो भी विपुल मात्रा में उपलब्ध हैं। उसकी जगह एमू पक्षी के अंडे, उसके मतलब अलग डिमांड रहती है, कुछ हेल्थ बेनिफिट्स या जो भी। तो फार्मर ने ऐसे नए नए प्रोडक्ट्स एक्सप्लोर करने होंगे, एक बात। और दूसरा, और जहाँ तक मिनिमम सपोर्ट प्राइस की बात है, तो सरकार चाहे कुछ भी कर ले, वो इक्विलिब्रियम तो वापस नहीं ला पाएगी कि जहाँ पर एक किलोग्राम गेहूँ बेचने पर जितना पैसा आता था उससे एक लीटर डीजल खरीद सके। क्योंकि सरकार अगर इतना ज़्यादा मिनिमम सपोर्ट प्राइस देगी गेहूँ के लिए, तो वो तो ऐसी बात हो गई कि एक किलो गेहूँ का प्राइस बीस रुपये नहीं, अब सेवेंटी एटी रुपीज़ होना चाहिए। तो फिर ऑर्डिनरी कंज्यूमर्स पर वो सब महंगाई का बोझ बढ़ जाएगा। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस की जगह सरकार ने मिनिमम सर्वाइवल इनकम कि किसानों को ये कहा जाए कि ठीक है, हर महीने आपको बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार या अठारह हज़ार रुपये तक मिल सके, ऐसी कुछ हम प्रणाली बनाएंगे। ये नहीं कि इतने किलो अनाज का इतना पैसा मिले, वो करने में ये नए नए प्रॉब्लम्स आ सकते हैं वगैरह वगैरह। खैर मित्रों, जहाँ तक अगर 250 वर्ड्स में प्रश्न पूछा जाए मेंस पेपर टू या थ्री में एग्रीकल्चर फार्मर इश्यूज पॉलिसीज़, तो उसमें तो जेनेरिक मुद्दे अपने पास बहुत सारे हैं। एमएसपी सिस्टम में क्या रिफॉर्म है, एफसीआई में क्या रिफॉर्म। लेकिन अगर आप जब निबंध लिख रहे हैं 1200-1500 शब्दों के लिए, तो फिर ऐसे ज़्यादा रिफाइंड आर्ग्यूमेंट्स वर्ड लिमिट को एनहांस करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी कॉलम है मीनाक्षी गोपीनाथ, वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी और यूनिवर्सिटी में freedom of thought and speech and expression, लेकिन कुछ नया बहुत ज़ोरदार जाने को नहीं जो हम पहले नहीं पढ़ चुके। तीसरा कॉलम है बंगाल पॉलिटिक्स के बारे में, काम का नहीं। आगे बढ़ो पेज एट, राशि भविष्य बहुत ही काम का है जो लोग शेयर बाजार में निवेश करते हैं। पिछले सोमवार भी गिरा था, इस सोमवार भी गिरा, तो मतलब क्या है, ग्रहों की क्या ऐसी दशा है कि सोमवार को ये गिर रहा है। पेज नाइन, अलग अलग राज्यों से कोरोना के समाचार। पेज टेन, ये पेज टेन पर बड़ा सा इंटरव्यू है आर एस शर्मा, जो कि empowered group on vaccine administration के चेयरमैन है। अलग से एक और भी चीज़ है, national expert group on vaccine administration, जिसके चेयरमैन कुछ और है, डॉक्टर वी के पॉल। मतलब फालतू में UPSC एस्पायरेंट को परेशान करने के लिए पच्चीस जात के एक्सपर्ट ग्रुप बना, भाई ये कोई फाइनल बोलो ना, एम्पावर्ड है, एक्सपर्ट है, दो अलग अलग जगह पर दो अलग अलग चेयरमैन। खैर आपस में उनके क्या ऑब्जेक्टिव अलग है वगैरह की पीएचडी करने हम नहीं बैठेंगे, सिवाय के कोई बड़ा सा डेवलपमेंट निकल के आए। आगे बढ़ते हैं पेज इलेवन, एक्सप्लेन सीरीज में कुछ काम का नहीं। इधर वापस से वो चाइना दो जगह पर उसकी सेना मौजूद है, वो तो हमने कल देखा था। यहाँ पर लंबी चौड़ी पीएचडी दी है भाई, इतना काम का नहीं। सेकंड वेव में केस क्यों बढ़ रहे हैं, तो वो तो हम पहले भी देख चुके हैं। गोवा का Uniform Civil Code, उसमें क्या खामियां हैं वो हम पढ़ने नहीं बैठेंगे, सिवाय के law as an optional subject आप तैयार कर रहे हैं। Page twelve world news, person in news में देहांत हुआ चार्ल्स जेस्चे, या जो भी उसका प्रोनाउंसिएशन है, वो एडोब कंपनी के को फाउंडर थे। ये एडोब कंपनी मशहूर है अपने Photo editing software, video editing software और पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट यानी पीडीएफ टेक्नोलॉजी बनाने में भी इन्होंने मदद की थी। तो नॉन IAS एग्जाम जहाँ पर कंप्यूटर एक सेपरेट टॉपिक के रूप में सिलेबस में हो वहाँ पर भी तैयार करना है, और बाकी भी सब जगह पर पर्सन इन न्यूज़। फिर इस बार ऑस्कार अवार्ड जो होंगे वहाँ पर लंबी स्पीच दे सकते हैं वगैरह, वो सब असल में होने दो, फिर कौन जीता हम देखेंगे। इसराइल ने कहा है अपने देशवासियों को कि आप बाहर बिना मास्क के घूमो तो भी चिंता नहीं, क्योंकि वहाँ पर तो 81% सिटीजन का वैक्सीनेशन हो चुका है। भूटान में 60% पॉपुलेशन का वैक्सीनेशन हो चुका है। भाई भूटान देश की ज्योग्राफी देखो, पॉपुलेशन डेंसिटी देखो तो हो ही जाएगा। It is 6 times more than global average, it is 7 times more than India. ये सब बातें बेतुकी हैं because you have to consider the population density, geographical area. खैर एक खास न्यूज़पेपर है जो इसकी भी सब देखो Bhutan Model कितना महान है करके शुरू हो जाएंगे, तो थोड़ा आप भी साइंटिफिक और रैशनल आउटलुक रखें। इंडिया को जब कंपेयर करें तो ब्राज़ील, मैक्सिको, साउथ अफ्रीका या कोई बड़ा ज्योग्राफी वाला देश, बड़ी पॉपुलेशन साइज वाले देश के साथ कंपेयर करके कुछ कह सकते हैं कि हाँ वहाँ बेहतर है या यहाँ बेहतर है, as far as the vaccination rates are going on. Czechoslovakia ने रशिया के डिप्लोमेट्स को कहा आप देश छोड़ के चले जाइए, क्योंकि 2014 में हमारे आर्मी के एम्यूनेशन डिपो में जो धमाका हुआ था उसमें रशिया का हाथ है। ये सब जेम्स बॉन्ड टाइप की चीज़ें अपने लिए काम की नहीं, क्योंकि सिलेबस स्पेसिफिक है, इश्यूज अफेक्टिंग इंडियन इंटरेस्ट। और जहाँ तक इवन प्रीलिम एमसीक्यू की बात है तो भी ये इतनी कोई ज़ोरदार घटना नहीं एरिया इन न्यूज़ या लोकेशन इन न्यूज़ बन सके, क्योंकि 2014 की चीज़ हुई थी, अब उनको मतलब पता चला अच्छा रशिया ने करवाया था तो अब निकालते हैं। पेज 13 Economy में कुछ काम का नहीं, वही सब ऑक्सीजन सप्लाई और फैक्ट्रियों से अब हॉस्पिटल में भेजा जाएगा। फिर ये डिजिटल पेमेंट में यूरोपियन कमिश्नर की बड़ी सी इंटरव्यू कुछ काम की नहीं। हांगकांग ने कहा भारत से आने वाली उड़ानों को प्रतिबंधित करेंगे, कोरोना का हमें डर है। ज़्यादातर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के नाम पे भारत में पैसा जो आ रहा है वो अमेरिका से आ रहा है, क्योंकि वहाँ पर सस्ते ब्याज दर चल रहे हैं तो कुछ लोग लोन में पैसा लेके इधर डालो। और मॉरिशस और लग्जमबर्ग से आ रहा है, जो वैसे तो ज्योग्राफिकली बहुत छोटे देश हैं, लेकिन हमने आगे भी पढ़ा था वो टैक्स हेवन्स हैं, कर्स वर्क की जहाँ बहुत कम टैक्स लगता है, तो बहुत सारे लोग अपना 2 नंबर का पैसा पहले हवाला के ज़रिए वहाँ भेजेंगे, वहाँ फर्जी कंपनी बनाएंगे और उधर से भारत में डालते हैं। तो वो तो जनरल अंडरस्टैंडिंग की बात है, बिना पढ़े भी तुक्का मार सकते कि हाँ ऐसा ही होता होगा। नो योर कस्टमर नॉर्म्स के सब डॉक्यूमेंट्स कुछ आए नहीं आए, पेंशन और बैंक अकाउंट फ्रीज हो रहे हैं वगैरह। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत काम का नहीं जब तक कोई आरबीआई या सुप्रीम कोर्ट नया नोटिफिकेशन जारी कर दे। पेज 14 स्पोर्ट्स में जाने लायक चीज़ ये attitude towards transgender sports person हमने देख लिया, बाकी कुछ खास जाने लायक नहीं। तो ये था सोमवार का न्यूज़पेपर। और तैयार हो जाइए आज रात 8 बजे Mrunal's Monday 20 MCQ की फ्री टेस्ट सीरीज़ Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal डॉट ओ आर जी। अच्छा रैंक वा-, लेने वाले जीतिए आकर्षक इनाम वगैरह वगैरह।